इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं प्ले स्टोर से हम संदेश ऐप को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके लिए पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए बिना समय गवाए जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने अपने डिवाइस में प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपने ऊपर सर्च कर देना है संदेश ऐप। आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर आपने इसे सर्च कर देना है। फिलहाल यहाँ पर आप सभी को बता देना चाहता हूँ दोस्तों, अभी संदेश ऐप को भारत सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही हमें ए पी के लिंक द्वारा डाउनलोड करने का एक ही ऑप्शन है जो मिल रहा है। तो इसी वजह से फ़िलहाल अभी एंड्रॉयड यूज़र्स के लिए प्ले स्टोर पर ये ऐप नहीं आया है, लेकिन आईओएस यूज़र्स के लिए प्ले स्टोर पर ये ऐप अभी उपलब्ध है, तो आप सभी वहां से जाकर इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी ये बात आती है कि अभी जो एंड्रॉयड यूज़र्स रह गए हैं वो इस ऐप को कैसे डाउनलोड करेंगे, तो चलिए उसके बारे में भी आप सभी को बता देता हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपने क्या करना है, अपने डिवाइस में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो ब्राउज़र ओपन होने के बाद आप सभी ने गूगल सर्च में सर्च कर लेना है जी I am S app, आपने सिंपल सर्च कर देना है और उसके बाद आपने गो पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद आप सभी को यहाँ पर भारत सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट नज़र आ जाएगी, आपने इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एंड्रॉयड का एक लोगो नज़र आ रहा होगा और उसके नीचे डाउनलोड का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। तो सभी एंड्रॉयड यूज़र्स ने अभी यहाँ से इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है और कुछ समय बाद प्ले स्टोर पर भी ये ऐप आ जाएगा। तो दोस्तों आपने सिंपल डाउनलोड पे क्लिक करना है, जिसके बाद आप सभी संदेश ऐप को अपने एंड्रॉयड डिवाइस में यूज़ कर पाएंगे। तो मैं उम्मीद करूंगा आप सभी को पता चल गया होगा कैसे संदेश ऐप को हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक करें और आगे की आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए।